हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है अखिल और आज मैं आपको बता रहा हूँ vlebazaar dot in website के बारे में। ये website real है फेक पूरा चेक करेंगे। तो यहाँ पर पूछा है ये अखिलेश सिंह ने कि ये website real है फेक। तो चलिए इस वेबसाइट को अपन ओपन कर लेते हैं क्रोम में। तो यहाँ पर मैंने इसका मेन इंटरफेस ओपन कर लिया, आप देख सकते हो fifty rupees discount on products है वो पाँच सौ, मतलब इंटरफेस काफ़ी रियलिस्टिक सा लग रहा है, आप देख सकते हो। तो यार जब मैंने देखा यहाँ पर प्राइस काफ़ी ज़्यादा लो है, अभी दिखाऊंगा आपको, देख सकते हो ये जाबरा का ये ईयरबड्स हैं, दो हज़ार रुपये में मिल रहे हैं, सात छः हज़ार के हैं ये, ऐसे दिखा रखा है। और फिर मैंने सोचा कि यार अदर वेबसाइट्स पे देखते हैं, फ्लिपकार्ट वगैरह पे इसकी प्राइस कितनी है, वहाँ पर भी तीन तीन हज़ार के नियर बाई तो होना ही चाहिए, मतलब तीन से तो होना ही नहीं चाहिए, तीन से लो तो। लेकिन यहाँ पर देखा तो मैंने फ़्लिपकार्ट पर छः हज़ार का ही मिल रहा है, कोई डिस्काउंट नहीं है। तो मतलब यार प्राइस काफ़ी ज़्यादा अनबिलीवेबल है। उसके बाद मैंने और भी प्रोडक्ट देखे, लेकिन यार नीचे की ओर आते हैं तो यहाँ पर देखिए iPhone सिक्स एस मिल रहा है आपको सिर्फ सात हज़ार में, हालांकि आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है, लेकिन यार एट्टी फोर परसेंट ऑफ काफ़ी ज़्यादा ऑफ होता है। आप भी सोच सकते हो यार चौवालीस हज़ार की चीज़ आपको सिर्फ सात हज़ार में मिल रही है, काफ़ी हाईली डिस्काउंट मिल रहा है। तो यार ये का एक पॉइंट होता है फेक की तरफ कि यार प्राइस काफ़ी अनबिलीवेबल है, इस प्राइस में मिलना काफ़ी इम्पॉसिबल सा है। कुछ कुछ से मेरे को सुनने को मिला है कि यहाँ पर रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं। तो यार प्रोडक्ट काफ़ी लो क्वालिटी के आते हैं। आप मैंने रिव्यू वगैरह देखे इसके, वहाँ पर मेरे को पता चला कि जो क्वालिटी होती है प्रोडक्ट्स की वो काफ़ी ज़्यादा लो होती है और जो स्पेसिफिकेशन मतलब बताई गई होती हैं उतनी नहीं देते। तो यार अब अपन चेक करते हैं इसको स्कैम एडवाइज़र पे, वहाँ पर इसको और देख लेते हैं अपन। तो यार अभी आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ओपन कर लिया है vlebazaar dot in reviews. यहाँ पर इसका ट्रस्ट स्कोर तो देख लो आप एक बार, वन आउट ऑफ हंड्रेड, मतलब एक स्कोर आया है सौ में से, मतलब इतने तो यार मार्क्स भी नहीं आते अपने जितना इसका स्कोर आया है। यहाँ पर आप देख सकते हो नाइनटीन पीपल ने इसको हाईली रिस्क की तरफ बताया है। अपन अभी देखेंगे सारे पूरा डिटेल्स इसका। नेगेटिव हाईलाइट्स की आप देख सकते हो, लाइन लगी हुई है पूरी। चलिए अब हम इसके कमेंट्स देखते हैं नीचे की ओर स्क्रॉल करके। यहाँ पर आप देख सकते हो I like vlebazaar is a fake app, my order payment done but no ticket, मतलब क्या लिखा है पता नहीं, फेक की तरफ ही बता रहा है ये। Very poor service and I find scammy, मतलब ज़्यादातर लोगों ने स्कैमी बताया है, देख सकते हो आप। I like vlebazaar is a fake, इसने तो पूरा छाप के लिखा है भाई, पता नहीं क्या क्या। Product totally waste of money, मतलब मैंने जैसा बताया था कि यार ये प्रोडक्ट काफ़ी लो क्वालिटी का देते हैं, देख सकते हो आप डैमेज प्रोडक्ट, और फिर यार ये रिफ़ंड भी नहीं होता, मतलब आप रिटर्न नहीं कर सकते प्रोडक्ट। तो इसीलिए मैं आपको ये बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप vlebazaar से कोई भी शॉपिंग करो। आप जो ट्रस्टेड वेबसाइट्स हैं अमेज़न, फ्लिपकार्ट, वहीं से शॉपिंग करिए। और यार इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो अपने भाई बंधुओं के साथ, ताकि वो भी बच सकें इस स्कैम से। तो यार वीडियो को इसलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छी लगी हो तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you, आज की वीडियो में इतना ही।